उत्तर प्रदेश के बांदा में आज फिर दुशकर्म की घटना सामने आई है जहां बीते 6 अप्रेल कोई स्कूल जाते समय एक छात्रा को गाउं के मंचलों द्वारा बर्गला कर दुशकर्म की घटना को अंजाम दिया गया है एक माह बीत जाने के बाद आज पीडित यूती ने बड़ी हिम्मत जुटा कर अपनी समस्या परिजनों सी बताई उसके बाद परिजनों ने अस्थानिय पुलिस को सूचना दी लेकिन अस्थानिय पुलिस के द्वारा मुकदमा दर्जिना करने पर पीडित यूती के परिजन वाले दो मंचलों ने युवती को बीच रास्ते में रोक लिया और कहा कि आओ तुमको गाड़ी से कॉलिज छोड़ दे गाओं के लड़के होने की वजह से मैं उनके साथ गाड़ी में बैठ गई उसके बाद वो दोनों लोग मुझे कॉलिज ले जाने की बजाए गाओं के ज ने घर वापस आ गई लेकिन आज हिम्मत जुटा कर उन मंचलों के खिलाफ कारिवाई करते सजा दिलाने के लिए पुलिस हदिक चक के पास आई हूं वही दूसरी तरफ अपर पुलिस हदिक चक लक्षमी निवास मिश्र ने बताया कि तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है लड़की की बरामदगी करते हुए 164 के बयान भी कराए गये हैं कहे हुए वीडियो अभी तक नहीं मिले हैं साक्ष का संकलन किया जा रहा है उसके आधार पर आगे की कारेवाई की जाएगी जंगल में लिवा के जोपी ती मेरे साथ गलत काम दोनों लोग ने किया वीडियो भी बनाया है अच्छा तो किस तारी की घटना आप थाने गई थी क्या कारवाई हुए वहां कुछ नहीं हुआ अच्छा तो आज आप कहां आई हैं कि एस्पी ओफिस मुलाकात हुए क्या बोले अधिकारी मेरे से कुछ आप अच्छा अच्छा क्या चाहती हो आप इनको सब्सक्राइब आना चाहते हैं जिसकार मेरे साथ गलत काम की रड़ू सर सब्सक्राइब एक गाउं में एक लड़की के साथ कुछ युगों के इनकों ने गलत काम करने का मामला सामने आया है लड़की का रौफ है कि उन्होंने उसका गलत काम करने का वीडियो भी बनाया और धंति भी आया है बांदा से आयास जमा के रिपोर्ट बांदा से आयास जमा के रिपोर्ट